एवरीवन, आज मैं Class 9th Maths exercise 2.3 solve कर रहा हूँ। और ये जो एक्सरसाइज है बेसिकली ये जीरो ऑफ पॉलिनोमियल के ऊपर में है। और जिन स्टूडेंट्स ने इस एक्सरसाइज से रिलेटेड जो इंट्रोडक्शन वीडियो है वो देख रखा है, बल्कि इस पूरे चैप्टर के ऊपर ही है वो, तो उनके लिए तो ये टॉपिक बहुत ईजी होने वाला है। और जिन्होंने नहीं देखा है वो जाकर के पहले जरूर एक बार जो इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन वीडियो है वो जरूर देखें, तो आपके बहुत से डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। ओके स्टूडेंट्स, और बाकी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। ओके, तो स्टार्ट करते हैं solution.
अब देखो स्टूडेंट, फर्स्ट क्वेश्चन क्या रहा है कि find the value of the polynomial 5x minus 4x square plus 3 at x equal to 0, x equal to minus 1 और x equal to 2 कि इन तीन जगह पे इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। अब फर्स्ट क्या रहा है कि x equal to 0, तो करना क्या है, बस x की जगह 0 रखना है, तो 5 into 0 minus 4 into 0 का स्क्वायर प्लस का 3, तो ये भी 0, ये भी 0, ये प्लस का 3, हमारा आंसर आ गया 3 ओनली। बहुत ईजी है। x की जगह आपको रखना है माइनस का 1, तो क्या, तो क्या करोगे, 5 इंटू माइनस का 1, माइनस माइनस ब्रैकेट में ले लेते हैं, सॉल्व करने में और आसान रहेगा, माइनस वन का स्क्वायर प्लस का 3, तो फाइव वन जा फाइव माइनस का वन का स्क्वायर करेंगे 1 आएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और प्लस माइनस माइनस का 4 प्लस का 3, माइनस का 5 माइनस का 4 माइनस का 9 प्लस का 3 माइनस का 6, ये हो गया आपका आंसर। नेक्स्ट आपका x equals to 2 पे क्या वैल्यू होगी, तो x equals to 2 पे देखिए, अब अगर हम 5 into two minus four into two का स्क्वायर कर दें और प्लस में 3, तो फाइव टू ज़ा टेन, टू टू ज़ा फोर, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन प्लस का 3, इसको हम ऐड करेंगे तो ये माइनस का सिक्सटीन है, ये प्लस का 10 है, तो ये हो जाएगा माइनस का 6 प्लस का 3, माइनस सिक्स प्लस का 3 माइनस का 3। अगर आप लोग पहले इन दोनों को माइनस की सिक्सटीन से 3 माइनस करते हो, माइनस थर्टीन लिखते हो, तब भी आंसर आपका सेम ही आएगा। कैलकुलेशन आपके ऊपर है, कैलकुलेशन कैसे भी करो डजेंट मैटर, ओके, बट आपका लास्ट आंसर ये करना बिल्कुल सही होना चाहिए कैलकुलेशन के बाद में, तो इस बात का ध्यान रहे आप लोगों को। तो ये तो बहुत ईजिली हो गया। अब जो सेकेंड पार्ट है वो भी इसी तरह, इसी सेम इसी तरह से है, बहुत ईजी है, बट थोड़ा सा इसने ना, ना सेकंड में कंडीशन और ज़्यादा ज़्यादा दे रखा है। कैसे, कह रहा है कि find P zero P one P two for each of the following polynomial. तो मैं इसका क्वेश्चन नंबर 1 और 4 पार्ट करता हूँ। सो फर्स्ट हमको पॉलिनोमियल दे रखा है P y equals to y square minus y plus one, और वैल्यूज हमें क्या क्या रखनी है, P zero P one P two. तो अब देखो जब ये पी जीरो कह रहा है तो हमें जहां जहां वाई है वहां पे हम क्या रखेंगे, जीरो जीरो और ये, तो हमारा क्या आएगा, जीरो में जीरो प्लस वन, आंसर क्या आएगा 1। फिर कह रहा है पी वन की वैल्यू निकालो। पी वन का मतलब क्या हुआ, जहां जहां वाई है हर जगह आपको 1 रख देना है, तो 1, ये भी 1, ये भी 1, तो ये तो हमारा minus one minus one cancel हो जाएगा और 1 का स्क्वायर 1 बचेगा। फिर हमारा वैल्यू है पी टू, अब जहां जहां वाई है वहां वहां वाई की जगह 2 रख दो सिर्फ, बहुत ईजी है, कोई टफ नहीं है। टू टू ज़ा फोर, टू का स्क्वायर करेंगे तो अब माइनस का टू प्लस का वन, माइनस का वन, ये आ गया हमारा 3। तो ये तीन हमारे आंसर हो गए, 0 1 और 3। इसके अलावा अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी का, सॉरी जो फोर्थ को पार्ट है, उसमें आपको दिया हुआ है पी एक्स। अब एक्स की जगह हम जीरो वन टू थ्री रखेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो ये x minus one, x plus one. Second question में जहाँ पे पी टी दिया हुआ है वहाँ पे आप टी की जगह जीरो वन टू थ्री रखोगे। अब यहाँ पे कुछ बच्चों के मन में आ रहा होगा सर क्यों ना इसको हम सॉल्व कर ले पहले कि एक्स की एक्स में मल्टीप्लाई करते हैं, फिर इसके में मल्टीप्लाई करके फिर इसको मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर लेते हैं। ओके, या फिर हम डायरेक्ट इसको एक्स स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर कर सकते हैं, A square minus B square का फॉर्म बन रहा है। तो आप किसी भी तरीके से करो, आपको सिर्फ सॉल्व करना है। भाई अगर सब किसी के मन में आ रहा हो कि सर नहीं हम डायरेक्ट वैल्यू लिखेंगे, एक्स की जगह जीरो रखा हमने, जीरो माइनस वन और जीरो प्लस वन, तो अगर आप ऐसे करते हो तो भी आपका ये तरीका सही है, माइनस वन आएगा। या किसी बच्चे के मन में आ रहा हो कि सर इसको हम क्यों ना हम एक्स स्क्वायर माइनस वन लिख लें, फिर एक्स की वैल्यू रखते हैं, आप वैसे करते हो तो वो भी तरीका सही है, कोई डाउट नहीं है। तो दोनों में से किसी भी मेथड से करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Okay, then one minus one और वन प्लस वन, तो वन माइनस वन के तो जीरो इंटू टू, तो ये हो गया हमारा जीरो। नेक्स्ट है पी टू की वैल्यू, तो क्या होगा टू माइनस वन और टू प्लस वन, तो ये हो गया one into three equals to three. तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि हमारे पास क्या क्या आंसर आ रहा है, माइनस का वन, जीरो और थ्री। यहाँ पे हमारा आंसर था वन, वन और थ्री। ओके स्टूडेंट्स, तो I hope आपको ये समझ में आ रहा हो, कोई टफ नहीं था, बहुत ईजी है। थर्ड क्वेश्चन के इसमें भी फिर वही पूछ रहा है कि हमें ये बताना है कि जो हमें वैल्यूज दी हुई है क्या वो इसके जीरोस हैं कि नहीं है। ओके, तो कैसे करेंगे हम, हम जिस तरह से हम ये यहाँ पे वैल्यूज रख रहे हैं ना, ऐसे आपको थर्ड क्वेश्चन में भी वैल्यू रखना है। तो मैं कुछ क्वेश्चन करके दिखाता हूँ आपको। थर्ड क्वेश्चन में कह रहा है कि वेरीफाई करना है कि ये जो वैल्यू है एक्स यहाँ पे दिया हुआ है, क्या ये इसका जीरो है? अब अगर ये इसका जीरो है तो इसकी वैल्यू यहाँ पे रखने पर हमारा आंसर जीरो आना चाहिए। तो रखते हैं, क्या रखना है, एक्स की जगह वन अपॉन थ्री, तो थ्री इंटू माइनस का वन अपॉन थ्री प्लस का वन। अब देखो यहाँ पे वन अपॉन थ्री है तो इस थ्री से ये थ्री कैंसिल हो सकता है, क्या बचा minus one plus one equal zero, zero आ रहा है तो लिखेंगे yes yes x equals to minus one upon three zero of given polynomial, कि जो दिया हुआ पॉलिनोमियल है उसका ये जीरो है। इसी टाइप से और आप देखो क्वेश्चन नंबर थर्ड, ओके, अब इसमें क्या दे रखा है आपको, इसमें पी एक्स दे रखा है एक्स स्क्वायर माइनस वन और एक्स दे रखा है वन और माइनस वन। ओके, तो इसको आप सॉल्व करते हैं। तो जब पी एक्स की जगह हम अगर वन रखेंगे तो क्या आएगा, वन का स्क्वायर माइनस का one, one minus one zero आ गया। ओके, और अगर माइनस वन रखेंगे तो, तो क्या होगा, माइनस वन का स्क्वायर माइनस वन, ये भी वन ही होगा, वन इक्वल्स टू जीरो, क्योंकि माइनस माइनस प्लस होता है और वन का स्क्वायर वन होगा। तो अब देखो वन पे भी जीरो आ रहा है, माइनस वन पे भी जीरो आ रहा है, तो इसमें आप सेम लिखोगे, लिखोगे कि हाँ यस, जो x इक्वल्स टू वन और minus one are the zeros of given polynomial, are the zeros of given polynomial. Okay, लिखी तो उसको यार, पॉलिनोमियल। ओके, अब ये हो गया हमारा सॉल्व। इसके बाद में अब एक और क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, जिसमें आपको दे रखा है p x equals to only x square और एक्स इक्वल्स टू जीरो। तो अब देखो अगर हम x की जगह जीरो रखेंगे तो क्या हो जाएगा ये, तो ये हो जाएगा p zero equals to zero का स्क्वायर, यानी कि जीरो, यानी कि ये भी क्या है, पॉलिनोमियल है। Yes, fourth question, fourth sorry seventh question, ये रूट वाला है, एक मैं ये कर देता हूँ सेवन्थ। तो सेवन्थ में आपको दिया हुआ है कि p x equals to three x square minus का वन और x equals to minus का one upon root three two upon root three. ये क्या हमारा। अब वैल्यू पुट करते हैं। ओके स्टूडेंट्स, और एडजस्ट कर दूँ, हाँ ठीक है। P की जगह पहले रखते हैं माइनस का वन अपॉन रूट थ्री, तो क्या होगा ये three into minus one upon root three का स्क्वायर माइनस वन। अब थ्री वन अपॉन थ्री का रूट थ्री का स्क्वायर ये हो जाएगा वन अपॉन थ्री माइनस का वन, थ्री से थ्री कैंसिल, क्या आ गया वन माइनस वन आया, ये क्या हो गया जीरो, यानी कि ये तो हमारा इसका भाई पॉलिनोमियल है। अब इसे चेक करते हैं कि क्या ये पॉलिनोमियल है, I mean ये जीरो है कि नहीं है इसका, इस पॉलिनोमियल का। तो p two upon root three, तो ये क्या हो जाएगा आपका इक्वल में three two upon root three का स्क्वायर माइनस का वन, तो ये जाएगा three into four upon three minus one, three से थ्री कैंसिल, ये आ गया four minus one equal three, तो ये आपका थ्री आ रहा है। तो इस केस में आप क्या लिखोगे कि x equals to minus one upon root three is the zero of the polynomial, but two upon root three is not the zero of the polynomial. कि वन अपॉन रूट थ्री तो पॉलिनोमियल है, लेकिन two upon root three polynomial नहीं है। इसके बाद अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्थ, उसमें कह रहा है कि find the zeros of the polynomial in each of the following, कि इसमें आपको जीरोस फाइंड करने हैं। यहाँ तो पहले से जीरो, जीरो दिया हुआ था इस क्वेश्चन में, अब फोर्थ में आपको जीरो फाइंड करना है। तो बहुत ईजी है, कुछ नहीं करना, बस आपको पॉलिनोमियल को जीरो के इक्वल रखना है। सो देखो क्या करेंगे हम कि इस पी एक्स को हम जीरो के इक्वल रखेंगे, तो क्या हो जाएगा p x equals to zero, x plus five equal zero, इसको राइट साइड भेज दो तो एक्स इक्वल्स टू माइनस का फाइव, तो ये हो गया हमारा जीरो। ओके, इस पॉलिनोमियल का इसका लिख सकते हो कि, अ, minus five is the zero of polynomial.
ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट इसको भी सेम ऐसी p x equals to zero, then x minus five equals to zero, x equals to five. तो यहाँ पे माइनस फाइव लिखा है, यहाँ पे आप फाइव लिख लोगे। इसको भी ऐसे करेंगे फोर्थ पार्ट को, p x equals to zero, three x minus two equals to zero, then three x equals to two और x equals to two upon three. ये हो गया हमारा। इसको भी ऐसी p x equals to zero, three x equals to zero, x equals to zero upon three, ये हो गया हमारा जीरो, यानी कि इस केस में जीरो क्या है, जीरो खुद ही है। यहाँ पे क्या है, सी एक्स प्लस डी का टर्म है, कोई नंबर नहीं है नेचुरल नंबर, तो p x equals to zero लेंगे हम, कोई नहीं। And then c x plus d equals to zero, c x equals to minus का डी और एक्स इक्वल्स टू माइनस का डी अपॉन सी। तो ये हो गया हमारा आंसर। तो इस तरीके से आप लोग देख सकते हो कि first x minus five zero है, फिर फाइव जीरो है, और देन हमारा ये टू अपॉन थ्री जीरो है, फिर ये जीरो खुद ही जीरो है यहाँ पे तो, और यहाँ पे x equals to d upon c हमारा माइनस का इस इन जो ये पॉलिनोमियल है, इस पॉलिनोमियल का जीरो हो जाएगा। और इसमें इन्होंने कंडीशन भी देखा कि सी हमारे जीरो के इक्वल नहीं है और डी जो है हमारे वो रियल नंबर है, सी और D. Okay students, so I hope आपको ये नोटेशन समझ आ गया हो। ज़्यादा टफ चैप्टर नहीं था, बट बहुत अच्छा चैप्टर है ये। ओके, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए थैंक यू।